हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस ओफिसेल यूट्यूब चैनल मल्टी इस्टार बैच में आज मैं एक बार फिर आपके लिए 36 गड़ में निकली जोब वेकेंसी की बारे में जानकारी लेकर आया हूँ और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताऊंगा उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे नई नई जोब की जा जानकारी बताऊंगा तो चलिए देखते हैं इसकी पूरी जानकारी तो यहां 36 गड़ पूलीस बल में बस्तर फाइटर के लिए एकिस सव रिक्त पदों की भरती के लिए आप ओफलाइन आवेदन कर सकते हैं जो भी उमिद्वार अपना केरियर इस बस्तर फाइटर में बनाना चाहते हैं और सीजी पूलीस बस्तर फाइटर भरती दोजार एकिस बाइस में आवेदन करने को इच्छूख हैं वे समस्त सेक् बस्तर फाइटर भरती 2021-22 की जरूरी नियम सर्तेओं के बारे में जनकारी दिया गया है इसमें 2100 स्यधिक विभीन पदों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं निचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप महां से डाउनलोड कर इसका ओफिश्यल नोटिफिकेशन पड़ सकते हैं इस पद के लिए विज्यापन जारी होने का तारीक है 14 अक्टूबर 2021 तथा आवेदन करने का आपका मोड होगा ओफलाइन आप ओफलाइन मोड से ही इस पोस्ट के लिए अपलाई रशकते हैं चलिए आगे देखते हैं अब देख लेते हैं कि इनके पदों का विवरण तो इस पद का नाम है भरती विभाग का नाम 36 पुलीस बल भरती पद का नाम है बस्तर फाइटर भरती कुल पदों की संख्या है 21 सव अवेदन का मोड होगा ओफलाइन नौकरी की स्रेडी होगी नियमित भरती यानि की नायरपूर दंतेवाडा कोंडा गाउं इसका अफीशल साइट है बस्तर.gov.in अब देख लेते हैं कि बस्तर फाइटर के लिए निम्न पदों की कहा कहा भरती कितनी कितनी सीटे हैं तो कांकेर जिला में अनुसूचित जाती या बोले तो यससी के लिए 12 पद, यस्टी के ल आप इसका अवेदन पत्र कारयाले, पुलीस अधिक चक कांकेर में जमा कर सकते हैं अब अगला देखते हैं कोंडा गाउं जिला में तो यहां यस्टी के लिए है 12 पोस्ट, यस्टी के लिए है 212 पोस्ट, ओबीसी 42 पोस्ट तथा जेनरल के लिए है 36 प्ोस्ट कुल तीन सो पदों पर भरतिया निकाली गई है कुंडा गाउं जिला के लिए और यहां आप अवेधन पत्र कार्यालय पुलीस अधिक्षक कुंडा गाउं में जमा करना होगा अब देखते हैं बस्तर जिला के लिए तो यहां यसी के लिए 6 पद यस्टी के लिए 189 पोस्ट ओबीसी के लिए 42 पोस्ट जेनरल के लिए तिरसत पोस्ट यथा कुल तीन सो पदों पर यहां भी भरती निकाली गई है और इसका आवेदन पत्र आप कार्याले पुलीस अधिक्षक बस्तर जगदलपूर में आपको जमा करना होगा अब देखते हैं दंते वाड़ा जिला के लिए तो यहां भी यसी के लिए 12 पोस्ट यस्टी के लिए है 228 पोस्ट ओबीसी के लिए 42 पोस्ट तथा जैनरल के ल के लिए और यहां आवेदन पत्र आप कार्याले पुलीस अधिक्षक दंते वाड़ा में आपको जमा करना होगा अगला देखते हैं बीजापूर जिला के लिए कितनी पद निकाली गई है तो यहां यसी के लिए 18 पोस्ट यस्टी के लिए है 22 पोस्ट ओबीसी के लिए 42 प पंद्रपद यहां भी कुल 300 पदों पर भरतिया निकाली गई है अब इसका आवेदन पत्र आप कार्याले पुलीस अधिक्षक बिजापूर में आपको जमा करना होगा अगला देखते हैं सुकमा जिला के लिए तो यहां यस्टी के लिए है 252 पोस्ट ओबीसी के लिए 21 प जमा कर सकते हैं तो यह रही सारे पदों की जानकारी तो मिदवार ध्यान दें कि आवेदन को 12 नवंबर 2021 को साम 5 बजे से पहले आपको जमा करना अनिमार रहोगा और यदि कोई पोस्ट के माध्यम से आवेदन जमा किया है तो उन्हें रसीद लाना अनिमार रहोगा इसके अधिक जानकारी के लिए आप इसकी विभागी अधि आपको तुरिन करना होगा अब देख लेते हैं कि इसके लिए कितनी आयू सीमा मांगी गई है तो इसमें सीमा की गणना एक जनवरी 2020 की स्थिति में करना होगा इसमें आवेदक की निवनुतम आयू 18 वर्स तथा अधिकतम आयू 28 वर्स से जादा नहीं होनी चाहिए इसमें यस्टी तथा यस्टी और ओविसी को आयू में छूट दिया गया है इसके लिए आप इसका अफिसल नोटिस पर सकते हैं जिसका लिंक मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप इसकी महत्वपूर्ण तिथियों के बारे में जान ले तो पोस्ट जारी होने की ति अप्लाई कर सकते हैं इसका सीबीटी एक्जाम टेस्ट होगा जिसकी सुचना आपको दी जाएगी अब इस पोस्ट के लिए क्या महत्वपूर्ण दस्तावेज लगेंगी इसमें पहला नंबर है आपका अधार कार्ड लगेगा आपका रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो सर्टिफिकेट और यदि आपके पास अनुभाव प्रमार पत्र हो तो भी आप दे सकते हैं इसके आवेदन सुल्क के बारे में जान लेते हैं तो आपको इस पोस्ट के लिए किसी भी प्रकार का आवेदन सुल्क नहीं देना होगा यह बिल्कुल निसुल्क है अगला देखते हैं कि आप इस पोस्ट के लिए कैसे अपलाई कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको इसके ओफिस्यल वेबसाइट बस्तर.gov.in में जाना है इसके बाद इसमें नोटीस या रिक्रूटमेंट में जाना है इसमें आपको विभागी अधिसुचना cg police, buster, fighter, job दिख जाएगा वहाँ से आपको डाउनलोड करके इसका अध्यन करना है आपके सामने cg, buster, fighter, vacancy भरती आवेदन फार्म खुल जाएगा और इस फार्म को आपको डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड कर आपको इसको प्रिंट कर उस फार्म को भर कर आपको जमा क करना है यदि इस फाम को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है अब वहां से जाकर डारेक्ट इस फाम को डाउनलोड कर सकते हैं अब देख लेते हैं इसका वेतर्मान कि आपको इस पोस्ट के लिए कितनी सेलरी दी जाएगी तो आपको इस पोस्ट के लिए मिनीमम 10,000 रुपए से लेकर 25,000 रुपए तक की सेलरी दी जाएगी अब देख लेते हैं किस पोस्ट के लिए चैन परक्रिया क्या होगी आपका सेलेक्शन कैसे होगा तो आपको मेरिट के अड़ार पर आपका लिस्ट बनेगा फिर इसको सोट लिस्ट किया जाएगा उसके बाद आपका लिखित परिक्षा होगा उसके बाद आपका कौसल परिक्षा होगा इसके बाद सबसे आखरी चेरण होगा इसका साक्षातकार यानि कि इंटर्व्यू आपका लिया जाएगा जिसके साथ ही आपका चैन प्रक्रियापूर्ण हो जाएगा तो फ्रेर से जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक करें तता हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब कर लें जिससे नहीं नहीं जौब की जानकारी आप तक पहुंच सकें